दोस्तों, आज का दिन बहुत अहम है, या ये कहें आज की रात अहम है। एफओएमसी मीटिंग का नतीजा 9 घंटे में आने वाला है, जहां पर वो रेट हाइक अनाउंस करेंगे। और दोस्तों, यहां पर मैं आपको एक बताऊंगा कि जबरदस्त ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी हमारी तैयार है। और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, अगर आपको लगता है कि बिटकॉइन सत्रह हजार, बारह हजार, तेरह हजार जाएगा, तो मैं आपको यहां पर आप बता दूं कि बिल्कुल गलत है। मैं आपको एक इतना जबरदस्त उदाहरण दूंगा कि कल एक ऐसी घटना हुई जिसमें लोगों को उम्मीद थी कि स्टॉक मार्केट की धज्जियां उड़ जाएंगी, पर उसके बावजूद भी स्टॉक मार्केट उतना नहीं गिरा। वीडियो को अंत तक देखिएगा। दिन के सर्वोत्तम सात मिनट का निवेश है आपका ये। Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। मेरा नाम है रोहित शर्मा। तो पहले दो मिनट बिताते हैं बिटकॉइन के करंट प्राइस ट्रेंड पर। आप जानते हैं इस चैनल पर आपको बताया गया था ऑलमोस्ट चार पांच दिन पहले कि बिटकॉइन का डाउन ट्रेंड चौबीस हजार डॉलर से शुरू हो चुका था। इस चैनल पर आपको पहले बताया गया था, सबसे पहले आपको पता चला था। अब अगर आप मार्केट में देखें तो मार्केट इस समय जो है वो वेट कर रही है एक तरह से एफओएमसी मीटिंग का। ढल ढलते हुए जो गिरते हुए ट्रेंड पे एक तरह से बिटकॉइन का प्राइस कुछ बारह पंद्रह घंटों से थमा हुआ है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता मार्केट इसी तरह से ट्रेड करेगा। बट हमने यहाँ पर एक ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी तैयार कर रखी है, जैसे हमने आपको कल परसों की वीडियो में भी बताया था, वो हम बीस हजार डॉलर से जो है अपना ट्रेड एंटर करेंगे। उसका कारण क्या है, मार्केट में जो वॉलेटिलिटी है उसके चक्कर में मुझे लगता है कि लोअर प्राइस पे स्नाइप करके ट्रेड एग्जीक्यूट करने का बहुत अच्छा मौका है। तो आप अपने रिस्क के हिसाब से अपना ट्रेड एडजस्ट कर सकते हैं। मेरे विचार से बीस हजार मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं, आप चाहें तो उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस चार सौ, उन्नीस दो सौ, उन्नीस हजार, या अगर चाहें तो सत्रह पाँच सौ भी लगा सकते हैं। सत्रह पाँच सौ जाने के चांसेस नहीं है, वो केवल तब जाएगा अगर आज फेडरल गवर्नमेंट जो है वो एक परसेंट से रेट हाइक कर देते हैं, जिसके चांसेस कल हमने आपको सर्वे बताया था जनता का यूएस में, वो बता रहा है कि ऐसा नहीं हो सकता, बट कुछ भी हो सकता है देखिए। तो इसलिए आप अपने स्नाइप तैयार रखिए। अब आप कहेंगे अगर प्राइस गिरता है तो क्या पता और गिरता जाए, क्योंकि आप दूध का जला छाछ को भी फूक फूक के पीता है ना, आप पहले जल चुके हो, आपको पहले बताया गया था कि बिटकॉइन चालीस हजार डॉलर तक ही जाएगा, तीस हजार, तो अब आपको डर लगता है कि सत्रह से नीचे भी चला जाए। रुकिए जरा, सब्र कीजिए, मैं आपको वीडियो के अंत में वो एक कल क्या घटना हुई वो बताऊंगा, जिससे मैं भी भौचक्का रह गया कि यार मार्केट में मुझे लगता है कि जो बल्क सेलर्स हैं, वो जिन्होंने पैनिक करके थ्री एरो कैपिटल और सेल्सियस के टाइम पे मार्केट को डुबोया था, वो खत्म हो गया। बल्कि मैं आपको एक चीज और बताऊं, अभी मैंने कल परसों कहीं आंकड़ा देखा कि 20 जून को एक मिलियन बिटकॉइन बिके थे। मतलब आप सोच लीजिए टोटल टोटल बिटकॉइन करीब 20 मिलियन है, उसमें से एक बिलियन, एक मिलियन एक दिन में बिके थे। तो उस समय वो वाला पैनिक स्टेज चला गया, मार्केट ने चीजें प्रीएम्प्ट कर ली हैं। हमारे पास ट्रेडिंग के लिए चैनल बना हुआ है फोर आवरली पे, जो मैं आपको जो पहले बार बार बता चुका हूं, मैं ज्यादा रिपीट नहीं करूंगा। पर मैं यहां पर जो फोकस करना चाहूंगा दो चीजों पर कि बिटकॉइन जो है वो सत्रह पांच सौ से नीचे क्यों नहीं क्रैश करेगा। खैर ट्रेडिंग आपको समझ में आ गई है, इन लेवल्स पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या अगर आपका स्टॉप लॉस हो आप उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। पिछली तीन चार वीडियोस मैंने क्योंकि ट्रेडिंग पे बोली हैं तो मैं ज़्यादा ट्रेडिंग पे समय नहीं व्यर्थ करूंगा। आप देख सकते हैं कल की वीडियो, कल तो बल्कि एक स्पेशल वीडियो भी थी तारीखों के बारे में, तो वो भी आप देख लीजिए। सत्रह पाँच सौ मेरे विचार से क्यों एक अभेद्य टारगेट है, उसके दो कारण मैं आपको बताता हूं। आपके सामने यहां पर नैस्डैक का चार्ट है, उन्नीस सौ सत्तासी से लेकर 1987 से, यानी पिछले 35 सालों का चार्ट है यहाँ पर। और 35 सालों का चार्ट क्या दर्शाता है कि स्टॉक आरएसआई जो है नीचे ही आपको दिख रहा है नैस्डैक का, जब ये बॉटम करता है तो नैस्डैक पंप करता है। अब आप देख लीजिए यहाँ पर इतिहास में चार दफा नैस्डैक का स्टॉक आरएसआई जो है वो बॉटम किया है, माइनस एटी लेवल पे गया, जो भी ये लेवल है जो हमने हरे एरो से यहाँ पर दिखाए हुए हैं। उसके बाद नैस्डैक में कितने बड़े-बड़े पंप आते हैं ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, दृश्य आपको दिखा रहे हैं। और अभी हाल ही में नैस्डैक जो है बॉटम गया है। नैस्डैक क्या चीज़ है? नैस्डैक यूएस का टेक्निकल इंडेक्स है, वहां पे टेक्निकल टेक्नोलॉजी स्टॉक्स लिस्ट होते हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट, जैसे कि टेस्ला, टेस्ला भी technology company by the way, जैसे कि फेसबुक वगैरह वगैरह वगैरह। तो नैस्डैक बॉटम हो चुके हैं। ये एक बात आप नोट करके साइड में रखिए। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, अगर आप ट्रेड लेना चाहें तो इन सब लिंक्स का यूज कर सकते हैं, बोनस ले सकते हैं, अच्छा पैसा कमा सकते हैं, पर रिस्क मत लीजिए प्लीज, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप परेशान हो। ठीक है, दूसरा कारण मैं बताऊं उससे पहले जरा एक बारी बिटकॉइन के ड्रॉडाउन्स की तरफ नजर डालते हैं। ये जो ऑरेंज लाइन आपको दिख रही है ये करंट ड्रॉडाउन है, यानी कि टॉप से लेकर हम चौहत्तर परसेंट नीचे आए हैं, दो सौ इक्कीस दिन हो चुके हैं। पर अगर हम इसको कंपेयर करें, ठीक है, आपने देख लिया, नोट कर लीजिए चौहत्तर परसेंट और दो सौ इक्कीस दिन। अब अगर बिटकॉइन की पहली दो हाल्विंग से हम कंपेयर करें तो जो ये ब्लू वाला जो आपको दिख रहा है डार्क ब्लू, यानी कि सेकंड हाल्विंग, इससे पहले वाली जस्ट हाल्विंग, और जो ग्रीन है वो फर्स्ट हाल्विंग है, यानी कि इससे पहले से पहले वाली हाल्विंग। तो ब्लू वाली हाल्विंग में यानी कि सेकंड हाल्विंग में बिटकॉइन का जो बॉटम आया था तीन सौ चौंसठवें दिन आया था और टोटल चौरासी परसेंट बिटकॉइन गिरा था। फर्स्ट हाल्विंग में चार सौ ग्यारहवें दिन आया था और पिचासी परसेंट गिरा था। तो अगर हम दिनों के बारे में माने तो अभी दिन तो और बचे हुए हैं, अगर हम अगर इतिहास ने अपने आप को दोहराना है इस मामले में, पर परसेंटेज के मामले में अगर माने तो जो ऑलमोस्ट पिचासी चौरासी परसेंट के मुकाबले चौहत्तर परसेंट बिटकॉइन जो है काफी गिर चुका है। क्या बिटकॉइन दस परसेंट और गिरेगा? चलिए अगर यहाँ से बीस हजार डॉलर से गिरता भी है तो दस परसेंट का मतलब अट्ठारह हजार। ये भी सोच के मुझे लगता है कि बिटकॉइन जो है सत्रह पाँच सौ से नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि सत्रह पाँच सौ जो है वो मेरे विचार से बॉटम है। पर मैंने अभी आपको दूसरा कारण बताना बाकी है दोस्तों। दूसरा कारण क्या है, अगर हम यहां पर माइक्रोसॉफ्ट और गूगल का कल का नतीजा देखें, यहां पर नतीजा इन्होंने अनाउंस किया था, उनका कल का स्टॉक प्राइस का वन मिनट का चार्ट है और स्टॉक मार्केट स्टॉक बिल्कुल बुरी तरह गिरे, both Microsoft and Google, blue वाला माइक्रोसॉफ्ट है, रेड वाला गूगल है। बहुत बुरे नतीजे आए, उन्होंने अपना नतीजा मीट नहीं किया, ईपीएस दो डॉलर से कम आया, मार्केट को उम्मीद थी दो डॉलर से ज्यादा आएगा, ब्ला ब्ला ब्ला। बट आप देखिए आप मार्केट एंड आवर्स में स्टॉक कैसे सर्ज किया, इससे क्या पता चलता है? मैं आपको यह बता दूं दोस्तों, जो मार्केट के जो एक्सपर्ट हैं, वेल्स, ट्रेडर्स, वो इस नतीजों को पहले से ही जानते हैं। माइक्रोसॉफ्ट का स्टॉक और गूगल का स्टॉक पहले ही बॉटम कर चुका है। ठीक उसी तरीके से जैसे जो आज एफओएमसी की मीटिंग आनी है जिसमें 75 बेसिस पॉइंट का जो हाइक आना है वो मार्केट ऑलरेडी फैक्टर इन कर चुकी है। स्टॉक मार्केट में स्टॉक के तिमाही नतीजे आने पर, बुरे नतीजे आने पर स्टॉक नहीं पिटा, मार्केट नहीं गिरा। ठीक उसी तरीके से आज 75 बेसिस पॉइंट अगर हाइक आता है तो मार्केट क्रैश नहीं होगा। अगर एक परसेंट आता है जिसके कम चांसेस हैं तो आप प्रिपेयर रहिए, उसमें भी मार्केट नीचे जाएगा।
अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह पाँच सौ, उन्नीस हज़ार वर्स्ट, और वहां से फिर वापस करेगा, क्योंकि मार्केट का जो नया घर है बिटकॉइन का वो बीस हज़ार से बाईस हज़ार डॉलर है, जिस पर वो अगले कुछ समय तक रहेगा, कुछ कुछ दिनों तक रहेगा। तो आपके लिए ट्रेड का बहुत अच्छा मौका है। जितना सत्रह पाँच सौ के नज़दीक आप ट्रेड उठा पाएंगे उतने आपके प्रॉफिट के ज़्यादा चांसेस हैं। मैं लीवरेज के बारे में आपको ज्ञान नहीं दूंगा, लीवरेज कितना लेना है, पाँच परसेंट, पाँच गुना, दस गुना, बीस गुना, वो आप अपने रिस्क के बेसिस पे देखिए आप कितना पैसा गंवा सकते हैं या कितना पैसा बनाने की लालसा रखते हैं, उसके हिसाब से आप अपना मार्जिन प्लीज़ मान, अ, देख के चलिए और अपना स्टॉप लॉस भी टाइट रख के चलिए, है ना। तो जैसे मैंने बल-, बोला आपको मेरा ट्रेड कहाँ होगा, आप कमेंट में बताइए, रिपीट कीजिए। बीस हज़ार डॉलर पे मैं ट्रेड लूंगा, आप कम रिस्क लें, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे ट्रेड लें, हो सकता है आपका ट्रेड एंटर ना ही हो, क्योंकि अगर पचहत्तर बेसिस पॉइंट का हाइक आता है तो मार्केट उतना नीचे नहीं जाएगी। पर अगर बीस हज़ार पे मेरा, अ, ट्रेड हो जाता है, क्योंकि अब से लेकर अगले नौ घंटे में वॉलेटिलिटी रहेगी, लोगों को बहुत, अ, जिज्ञासा रहेगी, और अगर मार्केट पंद्रह परसेंट गिरता है बुरी तरह से तो सत्रह पाँच सौ हिट होगा, सत्रह आठ सौ बल्कि, तो उतने के चांसेस लग नहीं रहे हैं। उसके लिए तो डेढ़ परसेंट का रेट हाइक करना पड़ेगा, टचवुड, उतना ही कि मुझे बोलना नहीं चाहिए, कई बार गलत भी हो जाता है। तो आप कमेंट करके बताइए आपके हिसाब से नौ घंटे से पहले पहले कमेंट करना कि आज रेट हाइक कितना आएगा, एक percent, zero point seven five percent या बहुत अलग जो हम सोच भी नहीं रहे हैं। प्लीज कमेंट करके बताइए, अपना यूएसडीसी एड्रेस डालना मत भूलिए और आप पचास यूएसडीसी जीत सकते हैं अगले सोमवार को। प्लीज कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।